स्रीमती आनुदिबन पतेल जी, केंद्रिय मंत्री परिषत के मेरे वरिष्ट सहयोगी और इसी धर्ति के प्रतिनी धी स्रीमान राजनात स्वीं जी, यहां के यश्रश्वी मुख्यमंत्री स्रीमान योगी आधितिनाज जी, उपमुख्यमंत्री केश्व पुरसाज जी, दिनेश शर्मा जी, विदान सभाग अद्यक्ष महुदय, स्रीमान नारायन दिक्षित जी, यूपी सरकार के मंत्रीगान, यूपी के सांसदगान, आरुपस्तित, देवी और सज्जनो, लखनव के सांसद ने मेरा स्वागत किया, उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री ने स्वागत किया, तो काश्वी का सांसद धन्यवाद कहता है. आज मेरा स्वाग्य है, कि महत्वपोर्ण दूसरे कारकम में मुझे आने का उसर मिला है, और दोनों कारकम में मुझे अटल विहरी बाजपाईजी को बंदन करने का, उनके वीजन को सम्मान करने का अउसर प्राप्त हुआ है. यहाँ आने से पूरव में दिल्ली में अटल जल योजना का सुभारम कर रहा था. शेहजार करोड रुपे की इस योजना के तहट उत्तर प्रदेश सही देश के साथ राज्यों में भूजल के स्तर को सुधारने के लिए काम किया जाएगा. इसके साथ ही आज हिमाचल को लद्दाग से जोडने वाली रोहतांग स्वरांग का नाम अटल टनल के नाम पर किया गया है. ये भी संयोग है कि आज सुशासन दिवद के रूप में जब हम मना रहें तब यूपी का साथन जिस भवन से चलता है वहाँ अटल जी की प्रतिमा का अनावरन किया गया है. उनकी ये भव्य प्रतिमा लोग भवन में कार करने वाले लोगों को सुशासन की लोग सेवा की निरंतर प्रेड़ा देती रहेगी. साथ के इसके अलावा अटल जी को समर्पित अटल मेडिकल उनिवर्सिटी का सनान्यास किया गया है. जो लखनव बर्सों तक अटल जी की कर्म भूमी रहा, अटल जी की समसदिय सीट रही हो और वहां आकर सिक्षा से जुड़े, स्वास्थ से जुड़े, समस्थान का सिलान्यास करना, जिसको भी अवसर मिलेगा, वो जीवन में इसे अपना सवभाग्य मानेगा, मेरे लिए भी आजे सवभाग्य की पल है. जब अटल जी यहां से सांसत थे, तब उन्होंने यहां विकास की अनेग परियोजनाओं पर काम शुरू करवाया था. रिंग रोड का काम हो, पुराने लखनों में ड्रैनिज सिस्टिम हो, यहां के अएरपोर्ट का आधुनी करण हो, वालमी की अमबेड कर आवास योजना हो, बायोटेक पार्क हो, लखनों को नई पहचान देने वाले सैकड़ों काम अटल जी ने किये थे. अब सांसत के तौर पर सिमान राजनाज जी इस विरासत को समाल रहे हैं, समवार भी रहे हैं. साथियों अटल जी कहते थे कि जीवन को तुकड़ों में नहीं देखा जा सकता है, उसको समग्रता में देखना होगा. ये बात सरकार के लिए भी उतनी ही सत्य हैं, और गुड गवर्नस के लिए भी, सूशाषन के लिए भी यही उपयुक्त मानदंड है. सूशाषन भी तभी तक संभव नहीं है, जब तक हम समस्याओं को संपुणता में, समग्रता में न सोचेंगे, न उसे सुलजाने का प्रयास करेंगे. मुझे संतोष हैं कि योगी जी की सरकार भी समग्रता की इस सोच को साकार करने का बर्षक प्रयास कर रही है. अटरल मेडिकल युनिवर्सिटी उसी सोच को परिलिक्षित करती है. ये उनिवर्सिटी यूपी में मेडिकल की पढ़ाई और उसको समग्रता देगी, संपुणता देगी और पाठ्यक्रम से लेकर के परिश्चा तक इसमें एक सुत्रता होगी, एक रूपता होगी और स्वाभाविक एकात्म भाव होगा. मेडिकल कॉलेज हो, डेंटल कॉलेज हो, परामेडिकल कॉलेज हो, नर्सिंग हो, चिकित्सा से जुड़े हर कोर्स, हर डिग्री को देख कर, और इसी की देखरेक में ये विश्वाविद्याले इस सारी व्यवस्ताओं को, विदाओं को आगे बढ़ाएगी. सरकारी हो, अर्दसरकारी हो या नीजी मेडिकल समस्तान हो, सभी की एफिलेशन इसी युनिवर्सिटी से अब होने वाली है. एक समान सैक्षणिक सत्र कैलेंडर लागू होगा, परिछाएं तय समय पर होगी, पारदर्शी तरीके से होगी, इस युनिवर्सिटी के मनने से, युपी में मेडिकल की पढ़ाय की क्वालिटी में और भी सुधार आने वाला है. सात्यों युपी सहीद, पूरे देश के हिल सेक्टर के विकास के लिए, हमारा विजन और डायरेक्शन दोनों पहले ही दिन से स्पष्ट रहा है. स्वास्त के साथ साथ, इस से जुड़ी सुधाव में सुधार पर भी, हमने ध्यान केंद्रित किया है. हेल्थ सेक्टर के लिए, सरकार का रोड मैफ है, पहला, प्रिवेंटिव हेल्थ केर, उस पर बल दिया जाए. दूसरा, एफ़र्डेबल हेल्थ केर, इसका जितना ज्यादा विस्तार हो, प्रियास किया जाए. तीसरा, सप्लाई साइड इंटर्वेंशन, यानि इस सेक्टर की हर डिमांड को देखते हुए, सप्लाई को सुनिशित करना. और चौथा, मिशन मोड इंटर्वेंशन, यानि स्वास्त से जुड़ी योजनाओं को मिशन मोड पर चला रहा हुए, आप सरकार की तमाम योजनाओं को देखेंगे, तो वो इसी रहा से गुजरती हैं, इसी मैप पर आगे बढ़ती हैं. साथियों, बिमारी पर होने वाले खर्च को बचाने का सबसे आसान तरीका है कि बिमार होने से ही बचा जाए. यही प्रिवेंटिव हेल्थ केर है, और इसके लिए जितना ज्यादा प्रमान में हम लोगों को जागुरुक करेंगे, जागुरुकता होगी, जितना ज्यादा सामाने मानवे, इसे लेकर गंबीर होंगे, उतना ही उनमें इम्मिनिटी बढ़ेगी, सरीर स्वस्त होगा. स्वच्छ भारत, एक प्रकारच अगर प्रिवेंटिव हेल्थ केर का बड़ा अभियान है, तो योग भी प्रिवेंटिव हेल्थ केर के लिए जीरो कॉस हेल्थ केर है. उजवला योजना से, धूए से माताओं को मुक्ति दिलाना, ये भी प्रिवेंटिव हेल्थ केर का काम है, तो दूसरी तरफ, देश के हर नागरिक को फीट इंडिया मुव्मेंट का हिस्सा बना करके, उसको भी फीट रहने के लिए प्रेरित करना, इसके साथ साथ आईरु आईरुवेट को बढ़ावा देना, क्योंकि आजकल होलिस्टिक हिल्थ केर की मांग बढ़ती चली जा रही है, हर कोई साइड इफेक्ट से बचरा चाहता है, और उसमें आयूश, आयूवेट ये बहुत बड़ी भूमी का अदा कर सकते हैं, तो ऐसे हर पहल बिमारियों की रोक्ताम में अपना अहम योगदान दे रही हैं, प्रिवेंटीव हेल्थ केर के लिए हम जितना बल दें, उतना हेल्थ सेक्टर के लिए हमारी चिंताय कम होती जाती है, एक तरफ जहां इसे कम्म्टिकेबल डिसीज की रोक्ताम में बदर मिल रही हैं, वही दीसरी तरफ, जीवन शैली के कारण जो बिमारी आती हैं उन बिमारियों को दूर करने में भे ये कारगत साभीत हो रही है। के शुरुआती लक्षणों उसको पगड़ कर शुरुआत में ही उनके इलाज में मददगार साभीत होंगे। इती तरह सरकार का विशेश जो इम्मुनाइजेशन प्रोग्राम के विस्तार पर भी रहा है। हमने नई वैक्सिन जोडने के साथ ही दूर दराज वाले इलाकों में भी टीका करन अभियान पहुचाने में सफलता पाई है। इन दिनों हम लोग और मैंने कानपुर में इसको लौंच किया था पशूओं के आरोग्य को ले करके। फूट अंड माउट दिसीज वाला ये भी पशू का आरोग्य भी human element के लिए भी preventive healthcare के लिए काम आता है। अगर पशू बिमार नहीं हैं तो बिमारी फ्यलाने का वो कारण भी नहीं बनता है। यानि एक प्रकारत है holistic approach हमें आवश्रक्ता के अदूसार बल देते हुए आगे बढ़ाना आप होता। साथ यो health care के दूसरे आयम यानि affordability को बढ़ाना देने के लिए इसके लिए भी सरकारत्वारा कई एतिहासिक कदम उठाए गए है। आयुश्मान भारत के कारण देश के करीब सत्तर लाग गरीब मरीजों का मुप्त इलाज हो चुका है। यह आयुश्मान भारत योजना दुनिया की सबसे बड़ी योजना है। अमेरिका, कैनेडा और मेक्सिको उसकी टोटल जो जनसंग क्या है उससे ज़्यादा भारत में आयुश्मान के लाबारतियों की सुची है। इतने कम समय में सतर लाख लोगों ने इसका लाब लिया है। और ये वो लोग हैं जिसमें ज्यादा तर ये मान करके बैठे थे कि अब मृत्यू का ही इंतजार अच्छा होगा। जितने जल्दी मौत आजाए उतना अच्छा होगा। जितने दिन तक कस्ट जेल सकते हैं, बिमारी जेल सकते हैं, जेलते रहेंगे। लेकिन बच्चों को करज में डुबो करके हेल्थ के लिए कुछ करना नहीं है, ऑपरेशन करवाना नहीं है, हार्ट की ट्रिट्मेंट नहीं करवानी है, कैंसर की ट्रिट्मेंट नहीं करवानी है, सब कुछ आशा छोड़ चुके थे। लेका आयुश्मान भारत योजना आने के बाद उनको एक नई जिंदगी नया विश्वात नया उत्साह मिल गया और एक रुपिय के खर्च के बिना सतर लाख लोगों का उपचार हो गया और मुझे खुशी है कि उत्तर प्रदेश ने इस योजना को आगे बढ़ाने में बहुत सक्रियता दिखाईए अकेले उत्तर प्रदेश में करीब 11 लाख ऐसे परिवारों लोगों ने इसका लाब लिया है इसी तरह जन आउशदी योजना कि इससे सस्ती दवाईयां मिल रही है यानि जो दवाई बाजार में जाकर के आप लेने जाते हैं 100 रुपया लगता है जन आउशदी केंद्रें वो 30-40 रुपय में मिल जाते हैं जिनको पर्मनेंट दवाईयां लेनी पड़ती है उन लोगों को महिने का 800,000, 1200, 1500 रुपय तक का बिल की बचत हो रही है यानि ये पूरे देश में जन आउशदी केंद्रें बहुत पपिलर हो रहे हैं और लोग जन आउशदी केंद्रें की दवाईयों को पसंद कर रहे हैं वहीं स्टैंड्स हो, नीकेप्स की किमत हों में भी काफी कमी लाई गई हैं साथ जैसे जैसे गरीब से गरीब को स्वास्ता से बाउपलब्द हो रही हैं वैसे वैसे हेल्ट केर की डिमांड भी बढ़ रही है डिमांड बढ़ रही है तो नए नए अस्पतालों, नए नए क्लिनीक, नए नर्सिंग हों बनने का रास्ता खुला है पिछले पांच वर्षों में रिकॉर्ड सिंख्या में मेडिकल सीटें बढ़ाई गई है इसी साल पूरे देश में पच्छत्तर नए मेडिकल कॉलेजों को मंजूरी देने का फैसला किया है एक प्रकार से ये हर तीन लोग सबा सीटों के बीच एक मेडिकल कॉलेज बनाने के हमारे वीजन को आगे बढ़ाने वाला एक सफल प्रयास है और इसका बहुत बढ़ा लाब भी उत्तरप्रदेश को मिल रहा है बीटे दो तिन वर्षों में ही यूपी में दो दर्दन से जादा मेडिकल कॉलेज श्विक्रूत किये जा चुके हैं जिसमें से अनेक या तो सुरू हो चुके हैं या फिर निर्मान की प्रक्रिया में हैं साथियों सरकार द्वारा महिलाओं और बच्चों के स्वात को बहतर बनाने के लिए मिशन मोड में राष्ट्रिय पोष्ण अभ्यान समयत अनेक नए कारकम चलाए जा रहे हैं टीवी को भारत से वर्थ दो हजार पचीस तक पूरी तरह समाप्त करने के लिए भी राष्ट्रिय अभ्यान चल रहा है देश के लोगों के स्वात को सुधारने में बिमारी पर होने वाले उनके खर्च को कम करने में ये चार आयाम बहुत महत्वपूर्ण भूमी का निभा रहे हैं सात्यों जन्स्वास्त के ख्षेत्र में हो रहे हैं इस अभूत्पर्व काम का लाप यूपी में भी देखने को मिल रहा है इस वर्ष एंसेफेलाइटिस इसके मामले में योगी जी और उनकी टीम ने और यूपी की जन्ता ने बहुत ही सरानिय काम किया है और इसके लिए आप सब अभिनंदन के अधिकारी है अंतराश्ट्य संग्रशनों ने बेही दुनिया की मान्य इंस्टिटूशन ने भी उत्तरप्रदेश की इस सफलता को सराह है उसकी प्रसमसा की स्वच्छता और स्वास्त सुविधाओं को गाउं गाउं तक छुलब कराने का जो अभियान यहां की सरकार ने चलाया है वो यूपी के लोगों के जीवन को आसान बनाने की दिशा में बड़ा कदम है अब हमारा ये भी प्रयास होना चाहिए कि राष्ट्रिय पोशन मिशन और मिशन इंदर धनुष के काम को हम और तेज करें ताकि आने वाले समय में यूपी का हर बच्चा सुरक्षित रहे हर नागरेट स्वस्त रहे साथियो आज सुशासन दिवस पर ऐसे समय में जब हम नए वर्ष और नए दसक में प्रवेश करने जा रहे हैं तब हमें अटल जी की एक और बात अवश्य याद रखनी चाहेगे अटल जी कहते थे कि हर पीडी के भारत के प्रती में योगदान का मुल्यांकन दो बातों के आधार पर होगा और ये दोनों मानदन हर नागरिक के लिए हैं हम कोई भी काम करें दोनों मानदन को हमारे सामने रक्तर के करें अटल जी ने हमें जो रास्ता दिखाया है उन दो में पहला है हमें जो विरासत में मिली कितनी समस्याओं को हमने सुल्जाया है ये पहला मानदन है विरासत में समस्याओं आई है आती है लेकिन हमने जो विरासत में मिली वो कितनी समस्याओं को सुल्जाया है और दूसरा राष्ट के भावी विकास के लिए हमने अपने खुद के प्रयासों से इनिशेटिव से कितनी मजबूत नीव रखी है साथ में इन दोनों सवालों के आलोक में आज हम कह सकते हैं कि 2020 के साल में भारत अभूत पुर्व उपलब्दियों के साथ प्रवेश कर रहा है हमें विरासत में जो भी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक समस्याएं और चनोतियां मिली उनके समाधान की निरंतर हम कोशिश कर रहे हैं आर्टिकल 370 कितनी पुरानी बिमारी थी, कितनी कठीन लगती थी, हमें विरासत में मिली थी लेकिन हमारा दाईत्व था, कि हम ऐसी कठीन से कठीन चनोतियों को सुल जाने के लिए बर्चक प्रयास कियें और हुआ आराम से हुआ सब की धानाएं चूर चूर हो गई राम जन्म भुमे का इतना पुराना मामला भारत आजाद हुआ, विवाजन हुआ तब से ले करके लाखों गरीब उसमें भी जादा दलीत है बंचीत है, शोचीत है पहने कपड़े पहन करके अपना धर्म बचाने के लिए, अपने बेटियों की हिज़द बचाने के लिए जो लोग पाकितान, बंगला देश, अफगानिस्तान से भारत की शरन लेने के लिए मजबूर हो गए ऐसे सरनार्थियों को नागरिक्ता की गरीमा देने का रास्ता ऐसी अनेक समस्याओं का हल इस देश के 130 करोड भारतियों ने निकाला है इस आत्म विशाते भरावा हिंदुस्तान 2020 में प्रवेश कर रहा है एक नए दसक में कदम रख रहा है और अभी भी जो बाकी है उनके समाधान के लिए भी पूरे सामर्थ के साथ हर भारतवासी प्रयास कर रहा है चाहे हर गरीब को घर देना हो चाहे हर गर जल पहुँचाना हो कितनी बड़ी चुनोतिया होगी हम चुनोतियों को चुनोति देने के स्वभाव को लेकर कर निकले साथियों 2014 से लेकर 2019 तक के कालखन में हमने चुनोतियों को चुनोति देने का एग भी मोका छोड़ा नहीं 2014 से पहले देश की आदे से अधिक आवादी के पास सौचाले नहीं था अब सौचाले पहुँच चुका है करोडों गरीब परिवार हमारी माताए बहने रसोई गर में धूए में जिन्दी की गुजारती थी अब हर घर तक गैस पहुँच रही है हजारों गाव हजारों परिवार अंधरे में जिन्दी की गुजार लेकले बजबूर थे अब उनके घर में बिजली पहुँच रही है आदे से ज़्यादा आबादी बैंक से दूर थी उसके लिए बैंकों के दरवाजे खोले है करोडों गरीब परिवार के पास अपना घर नहीं था करीब दो करोड गरीब परिवारों के घर बन चुके है 2022 तक हर गरीब जो बेगर है उसको अपना पक्का घर देने के लिए काम तेजी से चल रहा है गाउं गाउं तक सड़क पहुँचाने का काम रेलवे कनेक्टिविटी पहुँचाने का काम तेजी से चल रहा है और साल 2024 तक हर गर जल पहुँचाने के संकल्प को सिद्ध करने के लिए भी हम पूरी तत्वत्रा के साथ जूट चुके हैं यही समाधान निउ इंडिया की प्रगति के लिए ठोस नीव तयार कर रहे हैं इसी ठोस नीव पर हम फाइव ट्रिलियन डॉलर एकोनामी फाइव ट्रिलियन डॉलर की अर्थेववस्ता के संकल्प को सिद्ध करने के लिए एडी चूटी का जोड लगाते हुए देश को साथ ले करके आगे बढ़ रहे हैं तक कि करोड़ो भारत बास्चों का जीवन सतर उपर उठे गरीब से गरीब को भी गरीमा और सम्मान का जीवन मिले सात्यों यही तो सुशासन है यही तो सुराज है जिसकी कल्पना अटल भिहरी वाजपाई जी और महामना मालविया जी सहीत तमाम राष्ट निर्माताओं ने की सी हमारी सरकार के लिए सुशासन का आर्थ है सुनवाई सबकी हो सुविदा हर नागरित तक पहुँचे सुवसर हर भारतिय को मिले सुरक्षा हर देश वासी अनुभव करे और सुलपता सरकार के हर तंत्र की को सुनिशित कर दी है हमारे लिए सुशासन का एक ही मंत्र है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वाद इसी भाव और स्वभाव के साथ हम सब जुटे हुए है साथियों, हमारा ये निरंतर प्रयास रहा है कि सरकार से सत्ता सुख को निकाल कर सेवा के संसकार घड़े जाएं ये तबी संभव है जब सामान्य मानवी के जीवन में सरकार का दखल जितना कम हो कम करने का प्रयास करना चीज़ हमारा प्रयास है कि सरकार अटकाने के बजाएं उल्जाने के बजाएं सुल्जाने का माध्यम बनें आप अगर इस सरकार का मुल्यांकन करेंगे तो यही कोशिश हर कदम पर आप महसूस करेंगे अब देश दस्तावेजों के एटेस्टेशन के सत्यापन के दोर से बहार निकल रहा है आपने खुश से प्रमानित कर दिया खुश जिम्मेदरी ले ली यही सरकार के लिए काफी है आज अधिकतर सरकारी सेवाओं को ऑनलाइन कर दिया गया है डिजितिलिकरन कर दिया गया है जन्म प्रमार पत्र से लेकर पेंशन के लिए जरूरी जीवन प्रमार पत्र तक ज्यादा तर सिवाएं ऑनलाइन है पहले जहां कागजों, दस्तावेजों और सरकारी दप्तरों के फेर में ही एक सामान ये व्यक्ति फसा रहता था अब जीवन भहुत आसान हो रहा है साथियों, हम सुसासन के उस दौर की तरफ बढ़ रहे हैं जहां जन्ता को आवेदन की जरूरत नहों बल्कि सरकार उनके घर जाकर निवेदन करें कि कहीं कुछ समस्या तो नहीं है आप देखेंगे कि जन्हित की जितनी भी योजनाएं आज चल रही है उनमें लाभार्थियों के चैन से लेकर उन तक लाभ पहुंचाने के लिए तकनीक का, डेटा साइंस का भरपुर उप्योव हो रहा है बेनिफिट डारेक्ट हो और डिलिवरी क्वीक हो तार्गेटेड हो यह हमने सरकार की कारसंस्क्रती में लाने का प्रयास किया है इसी से पारदर्शिता भी आ रही है जन्ता की सेवा भी तेजी से हो रही है और देश के इमानदार करदाताओं का पैसा भी बच रहा है साथियों, आज अटल सिद्धी की इस धर्ती से बैंग यूपी के युवा साथियों को, यहां के हर नागरिक को एक और आगरह करने आया हूँ आज अधि के बाद हमने बराबर देखा है आजधि के बाद के वर्षों में हमने सबसे ज़्यादा जोर अधिकारों पर दिया है लेकिन अब जब हम आजधि के पच्चतर साल के और बढ़ रहे हैं आजधि के दिवानों के सपनों को आज अगर हम तोलते हैं तो समय की मांग है कि अब तक भले हमने अधिकारों पर बल दिया हो लेकिन अब वक्त की माँग है कि हमें अपने कर्तव्यों अपने दाईतियों पर भी उतना ही बल देना है ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि उपी में जिस तरह कुछ लोगों ने विरोध प्रोदेशन के नाम पर हिंसा की सरकारी संपति को नुपसार पहुचाया वो अपने घर में बैठ करके एक बार खुद को सवाल पूछे क्या उनका इरास्ता सही था उनकी प्रभुत्ती योग्य थी जो कुछ जलाया गया बर्बात किया गया क्या वो उनके बच्चों को काम आने वाला नहीं था इस प्रदर्शन में हिंसा में जिल लोगों की मृत्यू हुए जो सामाइने नागरिक जख़भी हुए जो पुलीस वाले जख़भी हुए उनके और उनके परिवार के लोगों के प्रती पलबनम सोचें क्या बित्ती होगी और इसलिए मैं आगर करूगा कि जूटी अप्राओं में आकर हिंसा करने वालों को सरकारी संपति तोड़ने वालों को मैं बहुत आगर से कहना चाहूंगा कि बहतर सडक, बहतर ट्रांस्पोर्ट सिस्ट्रिम, उत्तम सिवर लाइन नागरीकों का हक है तो इसको सुरक्षित रखना, साफर सुथरा रखना भी तो नागरीकों का दाइत्व है हक और दाइत्व को हमें साथ साथ और हमेशा याद रखना है उत्तम सिक्षा, सुलब सिक्षा हमारा हक है लेकिन सिक्षा के संस्तानों की सुरक्षा, सिक्षकों का सम्मान यह हमारा दाइत्व भी है लेकिन डॉक्टरों का सयόग और संमान करना हमारा दायत्व भी है सुरक्षित माहोल मिलना हमारा हक है लेकिन सुरक्षा के लिए जिम्मेदार फुलिस तंत्र के काम को संमान देना यहर नागरिक का दायत्व है हक की एक मर्यादा है दारिया है उसका एक दायरा है सीमा है लेकिन दाइत्व की कर्तव्य की भावना बहुत ही ब्यापक है साथ क्यों ये भावना नागरिकों के साथ साथ सरकार के लिए सरकार के हर तंत्र के लिए भी उतनी ही जरूरी है सरकार का दाइत्व है ये है कि वो पांच साल के लिए नहीं बलकि पांच पिडियों को ध्यान में रखते हुए अपना काम करने की आदत बनाएं मुझे संतोज है कि यूपी सरकार अपने इस दाइत्व को निभाने का भरपूर प्रयास कर रही है हम अपना दाइत्व निभाए अपने लक्षों को प्राप्त करे यही शुशासन और यही आज का दिवस अटल जी को स्मरण करते हुए हम लोगों का संकल्प होना चाहिए यही जनता की अपेक्षा है यही अटल विहारी वाजपाई कि हम सब को सिख्षा है एक बार फिर उत्तरप्रदेश के लोगों को अटल मेडिकल उनिवर्सिटी के लिए बहुत बहुत बधाई के साथ आप सबको भी अनेक अनेक शुपकामनाओं के साथ कुछ दिनों के बाद नया वर्स प्रारम होगा इस नये वर्स के भी जब बहुत दूर नहीं है सब्ता बच्मर है आप सभी को उत्तरप्रदेश के लोगों को वर्स 2020 की बहुत बहुत सुपकामनाओं देता हूँ बहुत बहुत धन्यवार प्राउ पानागी प्राउ पानागी